हेलो फ्रेंड्स, तो गाइस इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि staircase का BBS आप किस तरीके से बना पाएंगे। अभी तक तो मैंने आपको स्लैब का बता चुका हूं, बीम का बता चुका हूं, कॉलम, फुटिंग सबका बता चुका हूं, staircase का नहीं बताया था। तो इस वीडियो में आप सीखेंगे कि staircase का BBS हम किस तरीके से बना सकते हैं। तो गाइस इस जब भी आपको अगर staircase का BBS बनाना रहेगा तो सबसे पहले आपको लगेगा आरसीसी डिजाइन का staircase का सेक्शन लगेगा और आपको लगेगा आर्किटेक्ट ड्राइंग जिसमें staircase की पूरी डिटेल रहेगी, यानी उसकी मेजरमेंट्स रहेगी जो मैं यहाँ पे लिख के रखा हूँ। ठीक है, तो, तो इस तरीके का प्लान मिलेगा आपको, सेक्शन प्लान। तो इसके अकॉर्डिंग आपको BBS बनाना रहेगा, यानी कि आपको कितना स्टील लगने वाला है, उसकी कटिंग लेंथ क्या रहेगी, वो सारी चीज़ आपको बनाना पड़ेगा इसको ही देख के। तो मैं बहुत ही आसान तरीके से आपको बताऊंगा, ये पहले से मैंने करके रखा है तो आपको, ताकि आपको बताने में ज़्यादा टाइम ना लगे और डायरेक्टली आपको समझा सकूं। तो इसलिए मैं पहले से ये प्रिपेयर करके रखा हूं, तो आपको बस मैं आपको सिर्फ समझा दूंगा कि किस तरीके से किया जाता है। तो गाइस इस वीडियो में आप एंड तक बने रहे, ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी। ये जो आपको टेबल दिख रहा है यही टेबल आपको बनाना है। ऐसा है अगर आप एक्सेल शीट में बनाते हैं तो बहुत ही अच्छा रहेगा, बहुत ही जल्दी फास्ट वर्क होता है इसमें। लेकिन उसको मैंने मैनुअली करके दिखाया है, मैनुअली बनाया आपको। सबसे पहले आपको यहाँ पे लिखना है नंबर, जो कि इसका जो सीरियल नंबर रहेगा वो, उसके बाद आ जाएगा डिस्क्रिप्शन, उसके बाद आ जाएगा spacing, dia of bar, number of bar, number of slab, फिर cutting length A B C D लिखा है मैंने। यहाँ पे इसलिए लिखा है कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो स्टील है ये यहाँ पे कंटिन्यूअसली स्टील दिखा रहा है और बेंड होते हुए पूरा यहाँ तक पहुंच रहा है। तो जितने भी बैंड बैंड दिखा रहे हैं उसको मैं तोड़ तोड़ के अलग अलग लेंथ लिखा हूं ताकि समझाने में ईजी हो, बहुत ही सिंप्लीफाइड लगे, इसीलिए मैंने यहाँ पे ए बी सी डी लिखा है। यहाँ पे है टोटल लेंथ, उसके बाद यहाँ पे टोटल केजी, यहाँ पे लिखा मैंने 8 mm का, 10 mm का और 12 mm का। आप देख सकते हैं कि आपके पास जो प्लान मिला है वो कौन कौन से mm का बार इसके अंदर यूज किया गया है। यहाँ पे मैं देख सकता हूँ कि यहाँ पे है 8 mm का यूज किया गया है, 12 mm का और 10 mm का, इसलिए मैंने यहाँ पे ये लिख दिया। तो सबसे पहले आपको निकालना है मेन बार का, मेन बार की कटिंग लेंथ निकालनी है और उसका केजी निकालना है। तो ये जो है मेन बार, जितने भी आपको जो लाइंस दिख रही है वो सब मेन बार है और जो डॉट डॉट दिख रहा है वो है डिस्ट्रीब्यूशन बार। तो सबसे पहले इसको मैंने क्या किया, सबको मैंने नाम दे दिया अलग अलग, यानी कि ये जो बड़ा वाला बार है इसको मैंने एक नंबर दे दिया, इसको मैंने दो नंबर दे दिया ये वाले बार को, और इसको मैंने तीन नंबर दे दिया जो यहाँ तक आ रहा है, और इसको मैंने चार नंबर दे दिया जो यहाँ से यहाँ तक ही है सिर्फ। ठीक है, तो फर्स्ट जो है सबसे एक नंबर वो देखेंगे हम। तो इसके अंदर है यहाँ पे वेस्ट स्लैब, तो तो डिस्क्रिप्शन में लिखेंगे west slab main bar. West slab जो है इसको बोलते हैं और इसको बोलते हैं लैंडिंग। तो इसका हम निकालेंगे मेन बार का, मेन बार की क्वांटिटी निकालेंगे। इसके अंदर यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे दिया गया है ट्वेल्व एम का बार यूज करने बोला है 150 सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस पे, जो कि है ये मेन बार जिसके लिए हम निकाल रहे हैं। तो यहाँ पे हम लिख देंगे स्पेसिंग में 150, यानी कि ये मीटर में लिखा है मैंने। डाया ऑफ बार दिया हुआ है 12, तो वो लिख दिया मैंने यहाँ पे 12। अब यहाँ पे हमें नंबर ऑफ बार निकालना है। नंबर ऑफ बार कैसे निकलेगा, यहाँ पे आपको इसकी विड्थ दी गई है, विड्थ है Two thousand two thousand M M की उसको डिवाइड कर देंगे उसकी स्पेसिंग से, तो आ जाता है ये 13.33, यानी कि वो हो जाता है 14। तो मैंने इसलिए यहाँ पे 14 लिख दिया। अब यहाँ पे नंबर ऑफ स्लैब यानी कि नंबर ऑफ वेस्ट स्लैब या नंबर ऑफ लैंडिंग कुछ भी बोल सकते हैं आप, तो वो कितना है यहाँ पे मैंने एक ही दिखा रहा हूँ, इसलिए मैं वन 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 लिखे हुआ हूँ। अगर आपको दिखे कि सेम चीज़ यहाँ पे भी ऊपर भी जा रहा है, सेम चीज़ है, और आपको एक ही बिल्डिंग में चार स्टेयरकेस है या दो स्टेयरकेस है, तो डायरेक्टली यहाँ पे टू फोर सिक्स ऐसा लिख सकते हैं आप। तो मैं यहाँ पे मैं एक ही बता रहा हूँ एग्जाम्पल के लिए, इसलिए मैं यहाँ पे एक लिख रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे आती है बारी कटिंग लेंथ की। अब ए में मैंने यहाँ पे ये कैसा लिखा, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो लेंथ है ये लेंथ हमें निकालनी रहेगी। अगर हम, अगर मैं इसका ट्रायंगल बना लेता हूँ तो ये एक, ये एक ऐसा हो जाएगा और ये एक लाइन हो जाएगी, ये 90 डिग्री का बन जाएगा। ये लेंथ मुझे मालूम है, ये भी लेंथ मुझे मालूम है और ये लेंथ मुझे मालूम करनी रहेगी। ये लेंथ कैसा मालूम है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने इसको लिखा हूँ थ्री थाउजेंड एम एम, तो यानी कि ये हो जाएगा थ्री थाउजेंड एम एम यहाँ पे, जो कि जो कि मैं यहाँ पे बताया है लिख के। और ये भी आपको मालूम पड़ जाएगा। कैसे मालूम पड़ेगा, आपको आर्किटेक्ट ड्राइंग में देखना है, वहां पे आपको थ्रेड कितना, वहां पे स्टेप्स कितना दिया गया है वो देखना है। तो यहाँ पे जो मैं बता रहा हूँ एग्जाम्पल, उसमें स्टेप्स है ट्वेल्व, ठीक है, ट्वेल्व है तो थ्रेड हो जाएगा ट्वेल्व और राइजर हो जाएगा थर्टीन। कभी हमेशा थ्रेड से एक ज्यादा होता है राइजर, ओके। अब थ्रेड की जो मेजरमेंट दी गई है वो है 250 mm की और राइजर की दी गई है 160 mm की। अब, अब क्या करना है आपको, ये वाली लेंथ जाननी है। ये वाली लेंथ जानने के लिए बहुत ही आसान है। क्या करना है, जितने भी राइजर है यानी कि थर्टीन राइजर है उसको मल्टीप्लाई कर देंगे उसके mm से, तो वो है 160 mm, तो ये आ गया 2080, यानी कि ये आ गया 2080। अब, अब इसको आप पैथागोरस से निकालेंगे तो आपको ये लेंथ मिल जाएगी। तो ये लेंथ आती है 3650, जो मैं यहाँ पे लिख के रखा है 3650। तो यहाँ पे सिंपली यहाँ से जो यहाँ तक का लेंथ आएगा ना स्टील का, वो हो जाएगा 3650, जो मैंने यहाँ पे लिख दिया बी वाले सेक्शन में 3650। अब यहाँ पे देखेंगे, अब ये यहाँ तक पहुंच गया है। अब यहाँ से यहाँ तक का देखना है मुझे, जहां तक बेंड नहीं हो रहा है, स्ट्रेट बार जहां तक है वहां तक मुझे लिखना है। अब क्या है कि यहाँ से लेकर यहाँ तक दिया हुआ है 1500 का डिस्टेंस, ये है 1500 का डिस्टेंस, ठीक है। तो क्या करना है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये डायरेक्टली यहाँ से नहीं शुरू है, यहाँ से शुरू है, तो आप इसको एक थ्रेड माइनस कर सकते हैं इसके अंदर। तो कितना होता है ये 1500 माइनस एक थ्रेड है 250 का, तो 250 माइनस कर दिया, यानी कि ये 1250 हो गया। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 1250 मैंने लिखा है मीटर में। अब उसके बाद बारी आती है ये बैंड की। तो ये बैंड यहाँ पे जो इसकी, इसकी जो थिकनेस है लैंडिंग की वो है 150 mm की, एग्जैक्टली यहीं पे दिया गया। तो इसकी जो, इसलिए हम इसको लेंगे 150 माइनस इसकी कवरिंग कर देंगे जो कि रहेगा 15 mm का, तो वो हो जाएगा 135 mm का, जिसको मैंने यहाँ पे मीटर में लिख दिया है। ये हो गया।
उसी तरीके से अब इस बार का हमने निकाल लिए, ठीक है। अभी हमें निकालना है ये वाले बार का। तो यहाँ पे हमने लिए थे 430 mm लिए थे इसका, तो इसको भी हम 430 mm ले लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया, सेम आ जाएगा, इसका स्पेसिंग भी सेम रहेगा, डाई ऑफ बार भी सेम रहेगा, नंबर ऑफ बार भी सेम रहेगा, ये भी सेम रहेगा। और यहाँ पे भी मैं यहाँ पे ले लेता हूँ 430 mm, ये हो गया। अब यहाँ पे सिंपली अब यही बार को कंटिन्यू किया है, यहाँ पे 600 mm लेना है, तो मैंने यहाँ पे 600 mm ले लिया। अब इस ये खत्म हो गया यहाँ पे। अब तीसरे बार की तरफ चलते हैं, ये वाली बार है, यहाँ से लेके यहाँ गया, यहाँ से सीधा स्ट्रेट आके यहाँ पे आके बीम में, बीम के अंदर गया है। तो यहाँ पे सिंपली यहाँ पे लिखा हुआ है। तो तीसरा बार यहाँ पे निकालेंगे ये वाला, इसमें भी सब कुछ सेम रहेगा, spacing, dia of bar, number of bar, number of slab, और यहाँ पे आ गया कटिंग लेंथ के लिए। अब कटिंग लेंथ के लिए यहाँ पे पहला लिखा हुआ है यहाँ पे 600 mm, तो मैंने यहाँ पे 600 mm लिख दिया डायरेक्टली। अब यहाँ पे हमें देखना है कि ये यहाँ से लेकर यहाँ तक पूरा कितना होता है। तो क्या करना पड़ेगा, टोटल हमें मालूम है कि ये है 1500 का, तो 1500 माइनस कर देंगे 40 कवरिंग, 40 mm कवरिंग बीम के अंदर जो है, तो 40 mm कवरिंग कर देंगे, तो ये हो जाता है 1460। लेकिन आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये थोड़ा यहाँ से नहीं है बल्कि यहाँ से, यहाँ पे कुछ तो डीबी डिस्टेंस है, तो इसको हम 60 mm इसको छोड़ देते हैं यहाँ पे, तो ये हो जाता है 1400। तो इसलिए मैंने यहाँ पे 1400 लिख दिया है। क्या होता है गाइस के एकदम एग्जैक्टली आप निकाल नहीं सकते हैं, अगर एग्जैक्टली आपको निकालना है तो बहुत ही ज़्यादा टाइम लगेगा निकालने में। यहाँ से आपको एक जजमेंट मिल जाता है, एक आपको आइडिया मिल जाता है कि स्टील आपको कितना ऑर्डर करना है साइट पे और कितनी स्टील कितनी केजी आपको लगने वाली है, ट्वेल्व एमएम का, टेन एमएम का और एट एमएम का। तो इस तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ, जैसा मैं जैसा प्रैक्टिकली साइट पे किया जाता है वो मैं आपको इसमें बता दे रहा हूँ। तो ये 1400 हो गया। अब आती है बारी इसके लिए जो यहाँ पे ये बेंड किया गया 90 डिग्री पे, तो सेम ऐसा ही 150 का डिस्टेंस, 150 का थिकनेस है, 15 mm कवरिंग को माइनस कर देंगे तो 135 mm हो जाएगा, जिसको मैंने लिख दिया है मीटर में। ये हो गया। अब जो चौथा बार है ये वाला, तो इसको हम लिख लेते हैं। यह हुआ है कि ये जो बार है ऐसा जाके ऐसा जाके नीचे ऐसा आया है, तो जो 90 डिग्री जो बैंड है ये वन एक राइजर के हिसाब से दिख रहा है, तो एक राइजर जो है वो 160 mm का, इसलिए मैंने यहाँ पे 160 लिख दिया, 160 mm। और उसके बाद यहाँ पे है ये 300 mm यहाँ से लेके यहाँ तक का, और यहाँ पे सेम डिस्टेंस दिख रहा है यहाँ से यहाँ तक का, यानी कि ये 300 300 600 हो जाएगा, इसलिए मैंने यहाँ पे डायरेक्टली 600 ले लिया। ये हो गया। अब हमने मेन बार निकाल ली, अब हमको निकालना है डिस्ट्रीब्यूशन बार, जो कि ये जो पॉइंट पॉइंट दिख रहा है वो है सब डिस्ट्रीब्यूशन बार। तो यहाँ पे नंबर टू में लिखना है वेस्ट स्लैब डिस्ट्रीब्यूशन बार, यानी कि हम पहले इसका निकाल लेते हैं, ठीक है। अब इसका निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे जो दिया हुआ है एट एम एम का बार यूज करना है 200 सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस पे डिस्ट्रीब्यूशन बार, ठीक है। तो क्या करना है, यहाँ पे स्पेसिंग पे लिख दिए 200, नंबर डाई ऑफ बार है एट एम एम का, जो कि जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है। अब यहाँ पे आपको निकालना है number of bar. Number of bar किस तरीके से निकालेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं नंबर ऑफ बार।
कि इसका जो वेस्ट स्लैब जो इसका जो वेस्ट स्लैब की जो लेंथ आई थी ये आई थी 3650, उसको डिवाइड कर देंगे उसकी स्पेसिंग से, तो यहाँ पे नंबर ऑफ बार निकल जाएगा 19 नंबर। तो यहाँ पे मैंने 19 लिख दिया, सेम यहाँ पे 1 ही है, कुछ टेंशन नहीं है। अब यहाँ पे आता है कि कटिंग लेंथ निकालना है। अब ये कैसा डायरेक्टली सीधा सीधा प्रोवाइड होता है ना, यानी कि ऐसा ऐसा प्रोवाइड होएगा, यानी कि ऐसा ऐसा प्रोवाइड होएगा डिस्ट्रीब्यूशन बार, तो इसके लिए कुछ देखना ही नहीं है। टोटल, टोटल जो इसकी विड्थ है वो 2000 एम एम की है, दोनों तरफ से हम 15-15 कवरिंग माइनस कर देंगे तो ये हो जाता है 1970। तो यहाँ पे मैंने 1970 लिख दिया है, ये हो गया। अब देख सकते हैं कि टॉप में भी दिया गया डिस्ट्रीब्यूशन बार, तो नंबर ऑफ बार पहले निकाल लेते हैं कि यहाँ पे कितना दिया, कितना लग सकता है। यहाँ पे हम देखेंगे नहीं कि यहाँ पे पॉइंट कितना दिया गया, हम निकाल सकते हैं कि यहाँ पे 600 दिया गया है तो 600 को डिवाइड कर देंगे 200 से, तो यानी नंबर ऑफ बार 3 निकल गया। तो यहाँ पे भी 3, यानी कि नंबर ऑफ बार थ्री, सिक्स हो जाएगा, 336। यहाँ पे मैंने लिख दिया है नंबर ऑफ बार में 6, ये एट एम एम का जो कांस्टेंट जो यहाँ पे भी दिया हुआ है सेम, ये स्पेसिंग लिख दिया मैंने, ये 1, और इसकी भी जो लेंथ है कटिंग लेंथ वो भी सेम रहेगी क्योंकि सब ऐसा ही प्रोवाइड हो रहा है, वो मैंने यहाँ पे लिख दिया। अब यहाँ पे आप देखेंगे, अब यहाँ पे हम इसकी, अब इसकी बारी आती है, इसका हमें डिस्ट्रीब्यूशन बार निकालना है। इसको मैंने काउंटिंग में इसलिए नहीं लिया था क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे टेन एम एम का बार यूज किया गया है, जो कि ट्वेंटी, जो कि two hundred centre to centre distance है। क्या करना है आपको, सबसे पहले ये वाला निकाल लेना है, ये आपको लेंथ मालूम है। क्या करेंगे, पहले मैंने लिख दिया स्पेसिंग जितना दिया हुआ है, डाई ऑफ बार यूज किया गया है टेन एम एम का, जो मैंने यहाँ पे लिख दिया। अब यहाँ पे बारी आती है नंबर ऑफ बार निकालने की। तो नंबर ऑफ बार किस तरीके से निकालना है आपको, मैं आपको बता देता हूँ कि ये जो दिया गया है पंद्रह सौ एम एम की, तो पंद्रह सौ एम एम यहाँ पे लिख दिया मैंने, माइनस कर देना है आपको बीम, क्योंकि बीम में तो जाएगा नहीं ये, तो बीम को माइनस कर देना। बीम है दो सौ तीस एम एम की, तो यहाँ पे आ गया बारह सौ सत्तर। अब बारह सौ सत्तर जो आ गया है, बारह सौ सत्तर जो मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है बारह सौ सत्तर आ गया, उसको डिवाइड कर देना है इसकी स्पेसिंग से, तो नंबर ऑफ बार निकल जाएगा सात। अब यहाँ पे सात आया है, लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ कि यहाँ पे एक बार कम आएगा क्योंकि ये यहाँ तक पहुंच रहा है ये, लेकिन ये यही, ये यहीं तक है, तो इसके इन बिटवीन यूज करेंगे तो यहाँ पे छह बार यूज होएगा, तो छह और सात कितना होता है, तेरह होता है। तो मैंने यहाँ पे डायरेक्टली नंबर ऑफ बार में तेरह लिख दिया है, ये कांस्टेंट, ये भी कांस्टेंट रहेगा, लिख दिया। अब जो बारी आती है चेयर की, अब चेयर इसमें भी लगता है, आपको मालूम होगा कि यहाँ पे जो चटाई बांधते हैं डबल लेयर, तो इसमें चेयर लगाते हैं ताकि वो एक लेयर दूसरे लेयर को चिपक ना जाए, जब हम खड़े रहते हैं इसके ऊपर तो वो दब जाता है, तो दबे ना करके यहाँ पे चेयर लगाया जाता है, जैसे कि स्लैब में लगाते हैं हम। तो, तो यहाँ पे कैसा है कि दो मीटर का लेंथ है ना, तो यहाँ पे हम तीन चेयर प्रोवाइड कर सकते हैं इस तरीके से। चेयर कुछ इस तरीके से होता है, मैं सही से बना नहीं पा रहा हूँ, ऐसा इस तरीके से होता है चेयर, तो यहाँ पे हम तीन प्रोवाइड कर सकते हैं और एक यहाँ पे दे देंगे और एक हम यहाँ पे दे देंगे, तो टोटल हो जाएगा पाँच। तो यहाँ पे मैंने क्या किया, इसकी स्पेसिंग तो कोई होती नहीं है इसलिए स्पेसिंग में मैं लिखा नहीं। डाया ऑफ बार हम यहाँ पे टेन एम एम का यूज़ करेंगे और नंबर ऑफ बार पाँच हो जाएगा जो मैंने आपको बताया, ये तीन और इसके अंदर एक और इसके अंदर एक, तो पाँच हो जाएगा। ये हो गया नंबर ऑफ स्लैब एक ही होएगा। और क्या होता है कि ये जो चेयर बनता है ना, उसकी जो कटिंग लेंथ निकलती है वो 1.5 मीटर की निकलती है, यानी कि 1.5 मीटर की कटिंग लेंथ में आप चेयर बना सकते हैं, तो इसलिए मैं डायरेक्टली 1.5 मीटर लिख दिया। अब यहाँ पे आपको पूरा समझ गया किस तरीके से करना है। अब यहाँ पे बस सिंपली यहाँ पे कैलकुलेशन है वो मैं आपको बता देता हूँ क्या करना है। टोटल लेंथ, टोटल लेंथ कैसा निकालना है, ये चारों को प्लस कर देना है तो ये इसका आता है, इसको प्लस कर देना है तो ये आंसर आता है, इसको प्लस कर देना है ये आंसर आता है, इसको प्लस कर देना है ये आंसर आता है, यानी कि मैंने प्लस कर दिया। अब यहाँ पे सिर्फ सिंपली वही लेंथ है इसलिए मैंने यहाँ पे वही लेंथ को उतार दिया है। क्या करना है आपको, टोटल केजी निकालना है। केजी कैसा है, केजी निकालना है तो मैंने इसको अलग अलग कर दिया है, एट एम एम का, टेन एम एम का और ट्वेल्व एम एम का। तो अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सबसे पहले आपको जब केजी में निकालना है तो क्या करना है कि जो टोटल लेंथ है, टोटल लेंथ को मल्टीप्लाई करना है उसके नंबर ऑफ बार से। नंबर ऑफ बार से जब मल्टीप्लाई हो जाएगा उसके बाद मल्टीप्लाई करना है इसका जो ट्वेल्व एम एम का जो पर केजी जो वैल्यू आता है उससे। तो जो ट्वेल्व एम एम का पर केजी वैल्यू आता है वो आता है 0.89 और टेन एम एम का आता है 0.62 और एट एम एम का आता है 0.39। ये कैसे आता है आपको पता होगा, D square by one sixty two से। क्या करना है आपको, मैं कैसा बताया आपको, टोटल लेंथ, तो total length multiply by number of bar और मल्टीप्लाई बाय जो भी एम एम का बार, यहाँ पे अगर ट्वेल्व एम एम का बार है तो आपको 0.89 से मल्टीप्लाई कर देना है, तो डायरेक्टली आपको जो आंसर है ट्वेल्व एम के स्टील के लिए केजी में आंसर मिल जाएगा, यानी कि इतना केजी लगेगा। उसी तरीके से सब में इसी तरीके से कर देना है। ये मल-, ये total length multiply by number of bar और ये बारह एम एम का यूज किया गया इसलिए मल्टीप्लाई बाय 0.89, तो ये आंसर आ गया। अब मैं आपको बता देता हूँ एट एम एम वाला, ये जो एट एम एम का है तो ये जो टोटल लेंथ है इसकी एट एम एम बार की, तो ये multiply by number of bar और उसके बाद करना है एट एम एम का बार है तो मल्टीप्लाई बाय करेंगे हम इसको 0.39, तो आंसर हम यहाँ पे लिख देंगे। तो इस तरीके से आपको आंसर लिखना है। और क्या करना है कि एट एम एम के बार को अलग से प्लस कर देना है, टेन एम एम के बार को अलग से प्लस कर देना है और ट्वेल्व एम एम बार को अलग से प्लस कर देना है। तो ये आपका जो टोटल आंसर आ गया है। तो इस तरीके से आप गाइस स्टेयरकेस का BBS निकाल सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से। अभी मैं आपको समझाया हूं तो इतना टाइम लग गया है, लेकिन जब आप करने लगेंगे तो बहुत ही, बहुत ही जल्दी आप इसको कर सकते हैं। तो, तो I hope guys आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, तो इसे लाइक कर दे, शेयर कर दे और आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर दे। तो चलिए गाइस फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।